नश्कार साथ ही हूं श्वागत है आपका TGTPDT आर्ट के उटूपेट घाम पे मैं हो मरी शुक्ला और ये है आपकी स्मार्ट रिविजन की क्लास सुबा के बच गए हैं हैं वेरी वेरी गूड मॉर्निंग टू आल अफ यू चलिए स्टार्ट करते हैं आज का स्मार्ट रिविजन आज से में स्टार्ट करेंगे यूरोपी एक अला को और इसका संपोर्ट रिविजन करवाएंगे मैं देख रहा हूँ कि जब मैं शाम के लाइब में आप से बेस्टान आर्ट के सवाल पूछता हूँ तो आप लोगों के स्टार्ट ठीक नहीं लगती है मुझे ठीक है ना देखे इस रिविजन का उद्दे से सिर्फ रिविजन है जिन्होंने कला की थोरी नहीं पढ़ा है उनके लिए किसी कामका नहीं है तो जिन्होंने कला की थोरी नहीं पढ़ा, पहले कला की थोरी अच्छे से पढ़ें, किताब से पढ़ें, अध्धापक से पढ़ें, किसी भी इस्टिटूट से पढ़ें, लेकिन पढ़ें अगर मेरे से पढ़ना है तो एक जून से मैंने एक नया बैज स्टार्ट किया है आप उसको जॉइन कर सकते हैं बैज को जॉइन करने के लिए आप मुझे फोन कर लीजिए 96, 96, 82, 76, 46 पर सारी जानकारी आपको दे दी जाएगी इसके अलामा हमारे नोट्स की बुकिंग स्टार्ट हो गई है करीब 100 स्टुडेंट को नोट्स भेजे जा चुके हैं अगर आपको नोट्स लेना है तो आप नोट्स की बुकिंग ततकाल करवाए नोट्स की बुकिंग करवाने के लिए 96, 96, 82, 76, 46 पर आप मुझे पोन कर सकते हैं नोट्स की बिसेष्टा यह है कि उसमें कम्प्लीट TGT का कोर्स आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा नोट्स आपको एक साथ मिल जाएगा जिसमें बारती चितरकला का इतिहास, यूरूपी चितरकला का इतिहास, शमकालीन कलाकार इसके अलावा बिविध प्रशनों को उसमें सामिल किया गया है उसमें आपको मूर्ती कला मिलेगा, उसमें आपको कला दिरगाओं की सूची मिलेगा उसमें चितर सितरकारों की सूची मिलेगा ठीक ना तो ये तरीके से complete notes हुग है अगर notes आपको लेना है तो आप book करवा सकते हैं अभी चली start करते हैं आज का पहला सवाल लेते हैं मिस्र की लिपी को कहा जाता है मिस्र की लिपी को कहा जाता है पवित्राच्छर, सुरेखन, किलाच्छर या इनमें से कोई नहीं आप सब को जिन सवालों का उत्तर पता हो comment box में आप लोग लिखते हुए जाएंगे खुशी नमबर एक का सही आंसर क्या हो जाएगा पवित्राच्छर, मिस्र की लिपी को क्या कहा जाता है पवित्राच्छर कहा जाता है अगला सवाल देखेंगे तूतन खामेन की समाधी कहा है तूतन खामेन की समाधी कहा है जापान में, भारत में, युनान में या मिस्र में तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आप संड़ी मिस्र मिस्र के प्राचीनतम चितरकिस नदी के किनारे प्राप्त होते हैं सिंदू होई नहीं सकता भारत में बहती है नील नदी या पीत नदी या इनमें से कोई नहीं तो आप जानते हैं कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आप से भी नील नदी अगला सवाल देखते हैं समराट जोसर के काल को कहा जाता है समराट जोसर के काल को कहा जाता है पिरामिडो का यूग, संगीत का स्वन्ड यूग, मस्तबा का यूग या इन में से कोई नहीं कुशन नमर फूर का सही आंसर क्या होगा अगर आपको पता है तो comment box में लिखिए और अगर नहीं पता है तो धान से सुन करकि याद कर लीजे पिरामिडों का यूग कहा जाता है क्या पिरामिडों का यूग कहा जाता है आप से यह सही हो जाएगा आगे देखेंगे सबसे बड़ा पिरामिड है खप्रे, खूफू, मैंकुरे या इन में से कोई नहीं है question number 5 का सही आंसर क्या हो जाएगा खूफू आगे देखेंगे अंतेष्ठी की कला कहा जाता है question number 6 का सही आंसर क्या हो जाता है question number 6 का सही आंसर क्या हो जाता है मिस्र में अगला सवाल देखेंगे नेफर तिती की मूर्ती कहां से संबंधित है नेफर तिती एक राजकुमारी थी इनकी मूर्ती कहां से संबंधित है सुमात्रा, जावा, मिस्र या रूस तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन C, मिस्र आगे देखेंगे मिस्र की लिपी को समझने के लिए किसी यंतर की सहायता ली जाती है पवित्राच्छर, रोजेतासिला, भावाक्छर या इन में से कोई नहीं कुछन नमबर नौ का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन भी रोजेतासिला मिस्र के सासकों को कहा जाता था मिस्र के सासकों को कहा जाता था निरिप, हराउन, राजन या राजा पुछन नमबर दस का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन भी हराउन अगे देखेंगे मिस्र के पुर्षयों महिलाओं के लिए किस रंग का प्रियोग किया गया है यानि कि पुर्षयों महिला के लिए क्रमसा किस रंग का प्रियोग किया गया है आपसन यह है नीला पीला आपसन भी है लाल पीला आपसन सी है हरा लाल और आपसन डी है नीला और हरा इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन भी सही हो जाएगा लाल और पीला यानि कि लाल रंग पुरसों के लिए और पीला रंग महिलाओं के लिए आगे देखेंगे महारानी नेफर्तिती का संबंद किस काल से है महारानी नेफर्तिती का संबंद किस काल से है औल्ड किंग्डम से, न्यू किंग्डम से, अंधकार यूग से या इडमे से कोई नहीं कुशन नमबर बारा का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसल भी न्यू किंग्डम से आगे देखेंगे बस्ट आप नेफर्तिती कहां पर सुरच्छित है बस्ट आप नेफर्तिती कहां पर सुरच्छित है बरलिन में, रूस में, USA में या जापान में कुशन नमबर 13 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपसल ये बरलिन जिनका आंसर आपको पता है आपको बताना है और आखर में ये भी बताना है कि आपको कितने पता था है कितने सवाल आपके सही हुए ठीक ना, आगे देखेंगे अमरत की कला किस देश की कला को कहा जाता है अमरत की कला किस देश की कला को कहा जाता है युनान, मेसोपोटामिया, USA या मिस्र अमरत की कला किस देश की कला को कहा जाता है कुशन नमबर 14 का सही आंसर क्या हो जाएगा आप संडी मिसर की गला को आगे देखेंगे जिगुरत कहा जाता है मस्जित को, चर्च को, श्यडीदार मंदिर को या इन में से कोई नहीं कुशन नमबर पंदरा का सही आंसर क्या हो जाएगा आप संसी शेड़ीदार मंदिर को तो जिगरत एक प्रकार का मंदिर होता है ठीके ना आगे दिखेंगे जूलते हुए बाग का निर्माड किस सासक ने कराया था तूतन खामेन अकनाटेन नेफर्तिती या नेवुख जूलते हुए बाग का निर्माड किस सासक ने करवाया था कुशन नमबर 16 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आप संडी नेवुख दनेजर यानि कि जिसका नाम लेना सबसे कठिन है वही सही जूलते हुए बाग कहां परिस्थित हैं बेवी लोनिया में रूस में गीजा में या जापान में जूलते हुए बाग कहां परिस्थित हैं कुशन नमबर 17 का सही आंसर क्या हो जाएगा आप संडी बेवी लोनिया में आगे देखेंगे जिगुरत किसे कहा जाता है अभी उपर आपने देखा क्यों एक प्रकार का मंदिर होता है परियटक अस्थल होगा नहीं पूजाग्रे जापान या गीजा तो सही आंसर क्या हो जाएगा आप संडी पूजाग्रे दजला और फरात नदियों के बीच में कौन सी सभिता विक्सित हुई दजला यों फरात नदियों के बीच में कौन सी सभिता विक्सित हुई मिस्र की सभिता यूनान की सभित आगे देखेंगे कुमहार के चाक का प्रयोग सरप्रथम हुआ है, चीन में, जावा में, सुमात्रा में या मेशोप्रथम्या में, कुछिश नमबर 20 का सही आंसर क्या हो जाएगा आप संडी मेसोपोटामिया आप लोग लाइक करते रहना ठीक है ना गुर्दक्षणा आपकी लाइक ही है क्योंकि ये सुबा वाली जो क्लास एकदम फ्री होती है और रात 9 बजे वाली जो क्लास होती एकदम फ्री होती है और गुर्दक्षणा के बिना जान संपूर नहीं होता और गुर्दक्षणा आपका क्या है आपका Like, Comment, Share, ठीक है ना अगरा सवाल देखेंगे सीसे का सरप्रथम प्र्योग मिलता है रूस में मिस्र में मेसोपोटामिया में या USA में सीसे का सरप्रथम प्र्योग मिलता है कुछ कि नमबर 22 का सही आंसर क्या हो जाएगा आप सन्य यह कांगा उगे देखेंगे लेखन पद्दती का विकास सरप्रथम कहां के निवासियों निकिया युनान, मिस्र, शुमेर या चीन कुछ नमबर 23 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसंद C, सुमेर आगे देखेंगे लेमा शश किस सभ्यता में अंकित है लेमा शश किस सभ्यता में अंकित है चीनी, मिस्र, ग्रीक या मेसुपोटामिया कुछ नमबर 24 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसंद C Greek आगे देखेंगे Slender Seal का संबंद किस काल से है सुरी किस कला से है सिलेंडर सील का संबंद किस कला से है मेसोपोटामिया से माईशीनियन से असीरिया से या इनमें से कोई नहीए कुछ नमबर 25 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन ये मेसो पोटामिया से आगे देखेंगे मानो मुख के साथ पंक धारण किये हुए सांड का चित्रन किस काल में हुआ है मानो मुख के साथ पंक धारण किये हुए सांड का चित्रन किस कला में हुआ है बार बार मैं काल बोल ला हूँ किस कला में हुआ है,क्रीट में या माईसीनियं में, बुल जंपर नामग भित्तिचित्रप्राप्त होता है नासोम से, गीजा से, त्राइननगर से या मिस्तर से बुल जंपर नामक भित्ती चित्र प्राप्त होता है Q27 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन ये ना सोम से आगे देखेंगे होमर द्वारा रजित पुस्तक है इलियड, मृतिकों की पुस्तक, डिवाइन कामेडी या इन में से कोई नहीं Q28 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन ये इलियड आगे देखेंगे मेसो पोटामिया का इतिहास किसने लिखा होमर ने, बेरोसोस ने, हेन्री रालिंसन ने या इन में से कोई नहीं Q29 मेसो पोटामिया का इतिहास किसने लिखा Q29 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपसन यहाँ पर B सही हो जाएगा बेरोसस ने बेरोसोच ने या बेरोसस ने ठीक है ना तो मेसो पोटामिया का इतियास किसने लिखा बेरोसोच ने आगे देखेंगे Q30 Q30 का सही आंसर क्या हो जाएगा ठीक है ना आगे देखेंगे और आज का आकरी सवाल है यह मिस्र की पर्थम भवन दिर्माड कला कितनी पुरानी है मिसर की पर्ठम भौन घिरमाड कला कितनी पुरानी है 3,000 वीषी पूर 5,000 वीषी 1095 वीषी या पचीश्चो वीषी तो इसका सही आंशर क्या हो जाएगा 3,000 वीषी यानि की इसा मसीह के जन्वा लेने के 3,000 वर्स पूर्व की ये बात है तो इस प्रकार आज हमने 31 प्रस्टा को करवाया यह सिलसिला लगातार जाड़ी रहेगा आप लोग सुबा 8 बजे की क्लास और रात 9 बजी क्लास जरूर देखिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह एक जाम टक ऐसे ही चलते रहेंगे यहाँ पर मैं एक चीज कानफर्म कर दूँ कि अगर आपको एक जून वाली बैच जोईन करनी है जो की भी एक जून से स्टार्ट हुआ है यह आपको नोट से बुक करना है तो आप मुझे फोन कर सकते हैं 96 96 82 76 46 संपूर जानकारी आपको दे दी जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद